हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मूंग डाल की चाट इसके लिए हमने 200 ग्राम मूंग की डाल लिए जिसको एक कंटा पानी भिगो दिया था उसके बाद उसका पानी लिका लिया है हरा दनिया है यह मूंठ अए stiff अधरे हारा ऑकली पाे लिया हैनकरे टीग दो पित्समय फिराला नम्सका Walk a अधा नीबू है और ये दरब मसाला है आधा चम्मच अब ये घी है रड़ाई में में एक चमर की डाल दूँगे डाल को एड़ करेंगे अब इसे में फानी डाल हुई अगर एक पटो दी डाल दे रहा है आप पानी डाले ताक्या में इस दाल अच्छे से गल जाए अच्छे से गल जाए अधा चम्मच नमक अधा चम्मच हल्दी पाउडर ये सब डालके इसको हमको दीस मिनट पकाना है मीडियम फ्लेम पर पीसमेट हम इसको पकाएंगे उसके बाद हम चेक करेंगे डाल के बन के तयार होने वाली है इसको एक मिनट हम पकने देंगे इस तरह से हमको इसको गोटना है इसमें डाल का दाना नहीं देना चाहिए हमें से कुकर में भी बना सकते थे लेकिन इसके हमें जाग अटाने थे इससे डाल की चाठ बहुती स्वाधिस्ट बनती है कि अब हैं इसको बंद कर देएंगे हमारी डाल हो चुकी है इसको आप द्रेक फास्ट में खा सकते हैं इसका टोरी में कारूं ही हुए इसको कि इसको ऐसे हम नमक पहले भी डाल चुकी है इसलिए नमक फूरा डालेंगे काला नमक थोड़ासा गराम मसाला काली मिर्च और गुरा जीरा लाल मिर्च लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के नुसाल लें तोड़ी सिहरी मिर्च नीबू का रस और उपर से बटर यारी कुछ भी डालें एक चमच इसके बाद उपर से थोड़ी सी धनिया बत्ती चार्ट बनकर तयार है आप इसे ट्राइ कीजिए हमारी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हम मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक यू